पंजाब में विधान सबाच नौँ से पहले कॉंग्रेस ने प्रदेश प्रधान नौजू सिंग सिद्धू के साथ खेल कर दिया सिद्धू को प्रदेश प्रधान का लाली पॉप कॉंग्रेस ने पहले ही थमा दिया था लेकिन सिद्धू सिएम बनने का सपना देख रहे थे लेकिन कॉंग्रेस ने सिद्धू के सपने को चकना चूर कर लुध्याना की रैली में चरणजी सिंग को सिएम कंडिडेट घोशित कर दिया लुध्याना रैली में पूर प्रधान सुनिल जाखर नौजो सिद्धू और चरणजी सिंग चन्नी तीनों मौझूद थे लेकिन जाखर और सिद्धू को कॉंग्रेस ने अब तक का सबसे बड़ा जटका दिया है नाराज जाखर और सिद्धू दोनों ने कॉंग्रेस से बगावत शुरू कर दी है सुनिल जाखर ने चन्नी को सिएम कंडिडेट घोशित करने के बाद ही एक्टिव राजनीद को अलविदा कह दिया है इसके अलावा अब सिद्धू भी कॉंग्रेस साइकमान और चन्नी पर जम कर परस रहे हैं सिद्धू ये भी संकेत दे रहें कि वो प्रदेश प्रधान नहीं भी रह सकते हैं सिद्धू ने उस रैली के दोरान राहूल गादी के सामने ये भी कहा कि अगर वो PCC अधक्ष पने रहे तो किसी MLA के बेटे को चेयर्मेंशिप नहीं बलकी कारकरता को मिलेगी राहूल गादी और चन्नी के सामने सिद्धू ने कड़कते वर दिखाते वे कहा कि मैं वादा करता हूँ कि अगर मैं PCC अधक्ष पना रहूँगा तो किसी विदायक के बेटे को चेयर्मेंशिप नहीं मिलेगी कारकरता को मिलेगी किसी को विशेशादिकार मिले तो तुरं कर कॉंग्रेस और चन्नी का विरोध भी नहीं कर सकते हैं। निल जाखर ने सक्री राजनी छोड़ने का एलान कर दिया है। HALाकि उन्होंने कहा कि वो कॉंग्रेस में बने रहेंगे। जाखर ने कहा मैं सक्री राजनी से दूर हूँ ये मैं पिछले पाच दिनों से कह रहा हूँ लेकिन मैं कॉंग्रेस का हिस्सा बना हुआ हूँ हाला के कुछ दिन पहले जाखर ने दावा गिया था कि वीते साल अमरिंदर सिंग के अचानक खटने के बाद पार्टी के 22 विधायक उन्हें मुख्यमंत्री बनते देखना चाहते थे ऐसे में माना जा रहा है कि चन्नी को सीम उमिद्वार गोशित करने का ये एफेक्ट हो सकता है और भी वीडियोज देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं